हम लेग का पहला मूवमेंट लगा रहे हैं, जो है हमारा काफ रेज। तो आप देख सकते हैं कि मैंने ये काफ रेज की मशीन पे मैं बैठकर काफ कर रहा हूँ। और वेट ध्यान दीजिए, मैं अप्रॉक्स ट्वेंटी फाइव रखा हूँ टोटल, ट्वेल्व पॉइंट फाइव दोनों जगह। और देखिए ध्यान से कि जब आप काफ रेज लगाएं टॉप से बॉटम की ओर, नीचे फिर ऊपर होल्ड, फिर धीरे धीरे सॉफ्टली नीचे, फिर ऊपर होल्ड, फिर नीचे सॉफ्टली सॉफ्टली, प्रोग्रेसिव जाइएगा इसमें, तब आपका काफ डेवलप होगा। आप देख सकते हैं मेरा काफ वेल डेवलप हो चुका है ये एक्सरसाइज करते करते, ठीक। तो जैसे अभी हमने काफ को तो कर लिया, ये अब हमारा पहला मूवमेंट कंप्लीट हो गया, तो अब हम दूसरा मूवमेंट लगा रहे हैं जो हमारा है क्वाड्स, यानी जस्ट काफ के ऊपर हमारा क्वाड्स होता है। तो इस मूवमेंट के दौरान भी आपको ये ध्यान देना है कि आपको होल्ड आउट करना है, सॉफ्टली सॉफ्टली नीचे लेकर जाएं, ऊपर एक्सटेंड करें, होल्ड आउट। मैंने 50 केजी रखा है, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं प्रोग्रेसिवली, मैं धीरे धीरे उसे बढ़ाता हूँ, आप भी बढ़ाएं। तो होल्ड, मेन होल्ड है आपका, अगर होल्ड नहीं होगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। नीचे किया मैंने, फिर ऊपर, देन होल्ड कुछ सेकंड्स के लिए, फिर धीरे धीरे सॉफ्टली नीचे। माइंड मसल कनेक्शन अच्छा बनाइए, एकदम मसल पे पड़ना चाहिए, आपका पूरा क्वाड्स बर्न होना चाहिए। अगर बर्न नहीं होता फील नहीं होगा। अभी देखो ये हम जस्ट एक्सटेंशन लगा रहे हैं उसे लोअर डाउन करने के लिए कि सारा ये workout मूवमेंट सबको टारगेट करता है। आपका इनर थाइस को भी हो जाएगा, आपका क्वाड्स भी हो जाएगा और आपका हैमस्ट्रिंग भी हो जाएगा। तो ये एक्सरसाइज या बोले तो ये मूवमेंट भी आप लगा सकते हैं, ये बहुत बेहतर रहेगा। ये मूवमेंट लगाते तो हमें भी ये ध्यान दें कि प्रोग्रेसिवली जाएं। मैं डंबल 25 केजी का लिया हूँ, डंबल को पकड़े और धीरे धीरे होल्ड आउट नीचे, होल्ड धीरे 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 ऊपर।